नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब लोग? I hope दोस्तों सब बढ़िया होंगे। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही फैंटास्टिक होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जो क्रेडिट कार्ड निकल के आया दोस्तों, SBI और रिलायंस ने मिलकर को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया, वो भी रुपे वेरिएंट का। जी हाँ दोस्तों, SBI तो सबसे बड़ा बैंक है इंडिया के अंदर, वो भी ट्रस्टेड, और यहाँ पर रिलायंस है वो भी बहुत ही ट्रस्टेड है, और यहाँ पर अलग अलग ब्रांड्स है रिलायंस के। तो दोस्तों यहाँ पर जो को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड निकल के आया, बहुत ही अच्छे बेनिफिट्स और डिस्काउंट Vouchers और कैशबैक के साथ आपको मिलने वाला है। तो वीडियो एंड तक जरूर वॉच करिएगा दोस्तों, ताकि एक अच्छा रुपे वेरिएंट क्रेडिट कार्ड आप ऑप्ट कर सकें, और रिलायंस का है तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे बेनिफिट्स आपको देगा। तो चलिए दोस्तों विदाउट एनी डिले चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट आप सबसे रहेगी, चैनल पे यार फर्स्ट टाइम आए तो Subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर SBI और रिलायंस ने मिलकर दो क्रेडिट कार्ड यहाँ पर लॉन्च किए हैं, SBI Reliance RuPay credit card, एक रुपे प्राइम क्रेडिट कार्ड। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम SBI Reliance RuPay credit card को डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड को लेने के लिए आपको only five hundred rupees joining fees देनी होती है और रिन्यूअल फीस भी आपको इतनी ही देनी होती है। दोस्तों जैसे ही आप इस क्रेडिट कार्ड को लेते हैं एज ए वेलकम बेनिफिट आपको एक फाइव हंड्रेड रुपीज तक का रिलायंस रिटेल वाउचर देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही दोस्तों आपको as a welcome benefit three thousand two hundred rupees तक के रिलायंस के अलग अलग ब्रांड्स के यहाँ पर आपको डिस्काउंट Vouchers देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर रिवॉर्ड पॉइंट्स की बात कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर अगर आप हंड्रेड रुपीज भी स्पेंड करते हैं रिलायंस रिटेल स्टोर्स पे एक्सेप्ट यूपीआई पेमेंट्स, तो यहाँ पर आपको फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा डाइनिंग और मूवीज पे भी अगर आप हंड्रेड रुपीज स्पेंड करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको फाइव रिवॉर्ड पॉइंट्स ये क्रेडिट कार्ड देता है। और एज अ रिटेल स्पेंड आप करते हैं हंड्रेड रुपीज भी, तो यहाँ पर वन रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। दोस्तों आपने बहुत सारे रिवॉर्ड पॉइंट मान लीजिए कलेक्ट कर लिए, तो यहाँ पर वन रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू दोस्तों ट्वेंटी फाइव पैसे इन्होंने रखी है। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड में डिस्काउंट Vouchers भी बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों आपको स्क्रीन पे पूरी लिस्ट मिल जाएगी, आप सभी को एक्सप्लोर कर सकते हैं, क्योंकि रिलायंस के बहुत सारे ब्रांड्स हैं और अलग-अलग ब्रांड्स पे अलग-अलग स्पेंड करने पे यहाँ पर आपको अलग-अलग प्राइस के डिस्काउंट Vouchers अवेलेबल हो जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर डिस्काउंट Vouchers के साथ-साथ ट्रांजैक्शन डिस्काउंट ऑफर्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर अलग-अलग ब्रांड्स के सेम यहाँ पर आपको पूरी लिस्ट मिल जाएगी। अलग-अलग ब्रांड्स पे अगर आप स्पेंड करते हैं, ट्रांजेक्शन करते हैं, तो यहाँ पर आपको किसी पे फाइव परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाता है, किसी पे वन परसेंट रिलायंस वन पॉइंट मिलता है। अलग-अलग चीजें आपको देखने को मिल जाती है। दोस्तों ये क्रेडिट कार्ड आपको माइलस्टोन बेनिफिट्स भी प्रोवाइड करता है। दोस्तों अगर आप पूरे साल भर में पच्चीस हजार रुपए तक आप खर्च कर देते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको फाइव हंड्रेड रुपीज तक का रिलायंस रिटेल वाउचर मिल जाता है। अगर आप पूरे साल भर के अंदर ही पच्चीस से लेके आप पचास हजार तक पहुंच जाते हैं, यानी कि पचास हजार आप स्पेंड कर देते हैं, तो यहाँ पर अगेन सेवन फिफ्टी रुपीज तक का रिलायंस रिटेल वाउचर मिलता है। और अगेन आप पूरे साल भर के अंदर ही फिफ्टी से एटी क्रॉस कर जाते हैं, इन दैट केस एक और यहाँ पर दोस्तों आपको वन थाउजेंड रुपीज तक का रिलायंस रिटेल वाउचर मिल जाता है। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड की जो रिन्यूअल फीस है वो भी आप टोटली वेव ऑफ कर सकते हैं। अगर आप पूरे साल भर में इस क्रेडिट कार्ड से वन लाख रुपीज तक स्पेंड करते हैं तो वो टोटली वेव ऑफ हो जाएगी। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड में फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ की फैसिलिटी भी आपको मिल जाती है। वन परसेंट तक का फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ आपको मिलता है अगर दोस्तों आप 500 से 4000 के बीच में फ्यूल सरचार्ज के लिए यूज करते हैं तो। इन वन स्टेटमेंट साइकिल आप मैक्सिमम हंड्रेड रुपीज तक यहाँ पर आप सेव कर सकते हैं और पूरे साल भर में दोस्तों आप बारह सौ रुपये बचा सकते हैं फ्यूल सरचार्ज पे। अगर आप एड ऑन कार्ड की फैसिलिटी को यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों एड ऑन कार्ड की कोई भी फीस नहीं है, आप इजीली अपने फैमिली मेंबर्स को भी एक क्रेडिट कार्ड दे सकते हैं। दोस्तों फॉरेक्स मार्कअप फीस की बात करें तो वो थोड़ी सी हमें ज्यादा देखने को मिल जाती है इस क्रेडिट कार्ड में। अप टू 3.5% तक का फॉरेन ट्रांजैक्शन फीस ये क्रेडिट कार्ड चार्ज करता है, यानी कि फॉरेन वेबसाइट्स या फिर फॉरेन ट्रिप्स पे इस क्रेडिट कार्ड को आप ज्यादा यूज नहीं कर सकते। तो दोस्तों ये रहे इस क्रेडिट कार्ड के मेजर बेनिफिट्स और फीचर्स जो कि मेरे हिसाब से काफी अच्छे हैं, क्योंकि जितने भी रिलायंस के ब्रांड्स हैं उन सब पे यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा खासा डिस्काउंट और Vouchers देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों मेरे हिसाब से काफ़ी बेनिफिशियल ये क्रेडिट कार्ड है, क्योंकि SBI और यहाँ पर रिलायंस ने मिलकर लॉन्च किए हैं, तो दोनों ही प्लेटफॉर्म के बहुत सारे ब्रांड्स हैं और दोनों को ही इंडिया के अंदर बहुत ही ज़्यादा मैक्सिमम यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों आप इस क्रेडिट कार्ड को लेके यहाँ पर इनकी मैक्सिमम ब्रांड्स पे सेविंग्स कर सकते हैं, डिस्काउंट वगैरह ले सकते हैं और आपको काफ़ी अच्छी खासी फैसिलिटी ये क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करेगा। तो दोस्तों आप एलिजिबल है कि नहीं इस क्रेडिट कार्ड के लिए, आपको एक बार जरूर चेकआउट कर लेना चाहिए। दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड की सारी Details आप चेकआउट कर सकते हैं और वहां पर दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड की Details के साथ साथ अप्लाई का लिंक भी मिल जाएगा, आप इजिली अप्लाई भी कर पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी मुझे जरूर बताएं कमेंट करके। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली उसका आंसर करूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।